हाय फ्रेंड्स, मैं प्रिया और आपका स्वागत है मेरे priya food channel पर। आज हम बनाएंगे sweet corn vada. बहुत ही हेल्दी और टेस्टी रेसिपी है ये। तो चलिए इसको हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो आप देख सकते हैं sweet corn vada बनाने के लिए हमने ये स्वीट कॉर्न लिया है। तो ये हमने एक बड़ी कटोरी स्वीट कॉर्न लिया है। तो इसको हमें बॉयल नहीं करना है, इसे हमें दरदरा जो है पीस लेना है। इसका हमें बहुत ज़्यादा फाइन पेस्ट नहीं तैयार करना है, इसको हल्का सा हमें दरदरा ही इसका पेस्ट रखना है। तो थोड़ा-थोड़ा करके आप पीसें, अगर जार बड़ा हो तो आप एक साथ पीस सकते हैं। और इसमें हम पानी नहीं डालेंगे, इसको ऐसे ही हमें पीसना है और हम इसमें कुछ भी नहीं डालेंगे। तो बस इसको पीस लेते हैं, पानी का यूज़ बिल्कुल इसमें हमें नहीं करना है। तो आप देख सकते हैं हमारा ये जो स्वीट कॉर्न है इसको अच्छे से हमने ग्राइंड कर लिया है और इसका बैटर आप देख सकते हैं ये बिल्कुल दरदरा सा है। बहुत ज़्यादा हमें इसका फाइन पेस्ट नहीं बनाना है। अगर बहुत ज़्यादा आप एकदम इसका पेस्ट तैयार कर देंगे तो फिर उसका टेस्ट अच्छा नहीं लगता है। अब इसमें हम डालते हैं एक चम्मच जीरा। आप जीरे का पाउडर भी यूज़ कर सकते हो। थोड़ा सा इसमें डालते हैं हल्दी, काली मिर्च पाउडर। तो हल्दी जो है वो हमने सिर्फ कलर लाने के लिए इसमें यूज़ किया है। और ये हमने थोड़ी सी सब्जियां ली हैं, जिसमें हमने ये शिमला मिर्च ली है, प्याज, अदरक और हरी मिर्च। इन सबको हमने बारीक छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। आप चाहें तो आप इसमें और भी सब्जियां ऐड कर सकते हैं, जैसे गाजर है, बीन्स है, ये सब भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। उससे भी इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है, बहुत ही हेल्दी भी होता है। तो अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें हम डालते हैं चावल का आटा। तो चावल का आटा टोटली ऑप्शनल है, इससे जो है ये हमारे जो वड़े बनते हैं वो काफ़ी क्रिस्पी बनते हैं, इसलिए हमने इसमें यूज़ किया है। और इसमें हम बेसन ऐड करते हैं। तो चावल का आटा हमें थोड़ा सा लेना है और बेसन भी बहुत ज़्यादा इसमें यूज़ नहीं करना है, बस इतना हमें रखना है ताकि इसकी बाइंडिंग अच्छे से हो जाए। अगर बहुत ज़्यादा आप बेसन का यूज़ करेंगे तो इसमें बेसन का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा आएगा। और अब इसमें ऐड करते हैं हम नमक। तो नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लें और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो इसमें पानी हमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना, बहुत ज़्यादा क्या पानी हमने इसमें बिल्कुल भी नहीं डाला है, क्योंकि स्वीट कॉर्न में भी जो है पानी जब आप उसको दरदरा पीसेंगे तो हल्का सा पानी उसमें रहता ही है। तो इसमें हमें पानी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं किया है। आप देख सकते हैं इसका जो बैटर है वो बिल्कुल अच्छे से रेडी है। तो अब हम वड़े बनाना स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए छोटी छोटी बॉल्स लेंगे, फिर उसको प्रेस करेंगे और जैसे हम आलू की टिक्की बनाते हैं सेम वैसे ही। आप चाहें तो आप इसको गोल भी रख सकते हैं। तो ये आप देख सकते हैं। तो इसी तरह हम सारे जो है ये वड़े को तैयार कर लेते हैं। उसके बाद हम इसे फ्राई करेंगे। बहुत ही हेल्दी रेसिपी है। आप इसको चाहें तो जब छुट्टियों के टाइम पे आप इसको बना सकते हो, जैसे संडे है या शाम के समय जो बना सकते हो। बहुत ही अच्छा Snacks है टी टाइम के लिए भी, और अगर आपको टिफ़िन में देना है बच्चों को तो भी आप इसको दे सकते हो। बहुत ही अच्छा लगता है खाने में, बहुत ही हेल्दी भी होता है। और इस समय तो स्वीट कॉर्न जो है आपको बहुत ही ईजिली Market में मिल जाएगा, क्योंकि सीज़न तो चल ही रहा है।
तो सारे ये बड़े तैयार हो चुके हैं, अब इसको हमें फ्राई करना है। तो फ्राई करने के लिए हमने रिफाइंड ऑयल का यूज़ किया है। तेल हमारा गर्म हो चुका है, गैस का फ्लेम हमने मीडियम कर रखा है। तो हाई फ्लेम पे इसे बिल्कुल भी फ्राई नहीं करना है, मीडियम फ्लेम पे ही करें, वरना हाई फ्लेम पे ये ऊपर ऊपर बस पकेंगे, अंदर से ये कच्चे रह जाएँगे। तो ऊपर से तेल हल्का सा ऐसे स्प्रेड करते रहें और बीच बीच में इसको पलटते रहेंगे, वरना बहुत तेज़ी के साथ ये जल जाता है। तो मीडियम फ्लेम पे हमें इसे पकाना है, बीच बीच में आप इसको पलटते रहें, बहुत ज़्यादा इसको टाइम नहीं लगता है पकने में। इसका कलर आप देख सकते हैं चेंज होना स्टार्ट हो गया है। तो इधर हमारे वड़े जो है अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। तो अब इसको हल्का सा पलट के और उसके बाद हम इसको निकाल लेंगे एक प्लेट पे। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो और आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो ये देखिए अच्छे से हमारे बड़े फ्राई हो चुके हैं, इसका कलर आप देख सकते हैं। बहुत ज़्यादा हमें इसको ब्लैक नहीं करना है, बहुत ही क्रिस्पी हमारे ये बड़े बने हैं। तो आप इसको किसी भी डिप के साथ सर्व कर सकते हैं। ये हमने टोमेटो केचप लिया हुआ है, आप चाहें तो आप इसको ग्रीन चटनी के साथ भी सर्व करें, बहुत ही टेस्टी लगेगा। ये देखिए तोड़ के आपको दिखा रहे हैं हम। तो इसमें और भी ज़्यादा सब्जियां आप ऐड करेंगे तो उससे ये बहुत ही हेल्दी भी होगा और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा। तो आप इसमें गाजर का भी यूज़ कर सकते हो, गाजर बीन्स डालने से बहुत ही हेल्दी होता है। Thanks for watching my video.